गूड अप्रनूंस टुडेंस, मैं आज आप लोगो को बुक से करवा रही हूँ, बुक है सेमिस्टर टू का करवा रही हूँ आप लोगो को, चैप्टर फास्ट, उसमें दिया है ट्राइंगल, ट्राइंगल का पिक्चर दिया हुआ है, आप लोगो मैं बता भी चुकी 3 साइड और 3 कौर्नर सब ट्राइंगल में है, 3 क्या है साइड भी है और 1, 2, 3, 3 कौर्नर भी है ये सक्वाइर, सक्वाइर में 4 साइड, 4 साइड और 4 कौर्नर भी है उसके बाद red triangle इसमें four side four corner है साथ में ये square में चारो भुजाए चारो एक ही side चारो जो four side है four corner सब एक ही लंबाई के होते हैं एक ही length के होते हैं लेकिन red triangle में क्या है ये दोनो एक ही length का होगा ये दोनो एक length का उसके बाद है circle circle में क्या है ना side होता है ना corner होता है ये पुड़ा एक goal रोटी के तरह होता है उसके बाद oval कैसे होता है अन्डा के आकार का होता है आप लोग अंडा देखे होंगे, कोई खाते भी होंगे, कोई भेजिटीरियन है तो नहीं खाते होंगे, लेकिन देखे हो अंडे के आकर का उभल होता है अब इसमें question दिया है, इसमें कि हमको trace करना है और नाम लिखना है यह जो question दिया है, इसमें हमको shape का नाम देना है, तो इसमें आप लोग के book में देखेंगे, यह हलका सा बना हुआ है, उसको आप लोग मैं जैसे pencil से बनाई हूँ, आप लोग भी बनाईगे, साथ में यह क्या है, oval है, तो oval लिखी हूँ मैं, उसके बाद क्या है, square है, तो square लि को गाढ़ा करना है, उसके बाद क्या दिया है, triangle है, तो आप लोग यहाँ पर मैं जैसे लिखी हूँ, triangle लिखना है, उसके बाद यह क्या है, circle बना हुआ है, लेकिन उसके उपर से आप लोग book में अच्छे से इसको pencil से बनाएंगे, और नाम नेम लिखना है, क्या है, circle क्यूम है, उसके बाद red triangle भी आपको अच्छे से बनाना है, pencil से, हलका करके बना हुआ है, और उसमें आप लोग उसका नेम लिखेंगे, उसके बाद नीचे वाला question में मैं इस तब following बोल रहा है, तो उसमें first यह circle बना हुआ है, इसको यह जो सेफ है, यह circle का है, तो यहाँ पर circle यहाँ लिखा है, c-i-r spelling इसलिए आप लोगों को याद करने बोले थी, c-i-r-c-l-e, तो circle यहाँ पर लिखा है, इसके साथ इसको ऐसे करके हम मैच करेंगे, उसके बाद यह triangle है, triangle कहां लिखा है, यह लिखा है, triangle के साथ, यह है, triangle का shape में आ रहा है, तो मैच करेंगे, उसके बाद यहाँ पर क्या दिया है, यहाँ दिया है, square, square कहां पर आपको कौन सा shape दिख रहा है, यह, तो square का क्या है, चारो corner और four corner और side एक जैसा होता है, तो हम उसमें मैच करेंगे, उसके बाद red triangle, red triangle में four side, four corner होता है, लेकिन यह क्या है, उपर वाला जो, यह length और यह length एक जैसा होगा, यह दोनों का length एक जैसा होगा, तो हमको यह red triangle का shape के साथ मैच हो रहा है, तो उसके साथ हम मैच करेंगे, आप लोग यह सब को क्या करेंगे, बुक में बनाएंगे, और WhatsApp ग्रूप में आप लोग send करेंगे, और साथ में याद भी करना है, spelling याद किया, आप लोग को, यह मैच तब following exam में आएगा, तो आप लोग को बनेगा नहीं, तो आप लोग को spelling याद करना जरूरी है, ठीक है, थांक यू